दोस्तों, अगर इस चीज़ का प्रयोग आप अपने अपराजिता के पौधे में करेंगे तो इस प्रकार से आपके भी इतने अच्छे फूल आएंगे जितने मेरे पौधे में आए हैं। देखिए, कम से कम इसमें आठ या दस फूल आने स्टार्ट हो गए हैं और आगे इसमें कलियां भी बननी स्टार्ट हो गई हैं। तो इस चीज़ के बारे में आपको मैं पूरी जानकारी दूंगा, ये चीज़ है क्या और इसका प्रयोग पौधे में किस प्रकार से करा जाएगा। तो आप वीडियो में बने रहिए और जो लोग मे, मेरे चैनल में नए जुड़े हैं प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आगे शेयर और कमेंट ज़रूर करें। दोस्तों, अपराजिता का जो पौधा होता है इसको घर में लगाना बहुत शुभ माना जाता है और वास्तुशास्त्र के हिसाब से भी इस पौधे को अगर घर में लगाया जाए तो घर में सुख समृद्धि बने रहती है। और ये विष्णु भगवान को चढ़ाने वाला फूल होता है, इसलिए इसको घर में आप अवश्य लगाएं। और इसको लगाने की मैं आपको सब तरकीब बताऊंगा, किस तरीके से इसको लगाया जाता है और किस तरीके से इसकी केयर की जाती है। सबसे पहले अगर आप इस पौधे को नर्सरी से ला रहे हैं तो आपको एक कम से कम चौदह इंच का गमला चाहिए होगा जिसमें आप इसको लगा सकें, उसको डायरेक्ट उसमें लगा सकते हैं। और अगर आप इसको बीज से ग्रो करना चाहते हैं, बीज इसमें देखिए जैसे ये फली निकल रही है, इसमें बीज बनने स्टार्ट हो जाएंगे कुछ टाइम में और जब ये सूखेगी इसके अंदर से जो बीज निकलेंगे उसको आप ग्रो कर सकते हैं। तो उसको ग्रो करने के लिए आपको इस प्रकार से देखिए, जैसे ये मैंने डिस्पोजल है, इसमें आज एक बीज ग्रो कर रखा है जो वाइट कलर का अपराजिता का पौधा है, उसका बीज मैंने इसमें ग्रो ग्रो करने के लिए लगा रखा। तो आप भी कोई छोटा जो है पॉट ले लीजिए या जो कुल्हड़ आते हैं चाय के उसमें भी लगा सकते हैं, या मिट्टी का कोई छोटा सा ऐसा पॉट मिले तो उसमें आप इसको ग्रो करिए, क्योंकि अगर इसमें पानी रुक गया बीज में तो ये ख़राब हो सकता है। तो आप अगर इसको बड़े पॉट में लगाएंगे तो उसमें पानी ज़्यादा चाहिए होगा, तो पानी ज़्यादा डालेंगे तो बीज ख़राब हो सकता है। तो आप इसको इतने छोटे पॉट में लगाइए। मैंने अगर आपने देखना है, मैंने एक वीडियो पहले भी बनाया अपराजिता का, उसमें आप देख सकते हैं कि मैंने किस प्रकार से इसको छोटे ये डिस्पोजल ग्लास में लगा रखा है। उस प्रकार से आप लगाइए। जब बीज थोड़ा सा ग्रोथ कर ले और इस प्रकार से इतना बड़ा प्लांट हो जाए तो इसको आप इस इतने बड़े गमले में लगा सकते हैं। ये देखिए मैंने इस, इसमें लगा रखा। अब ये थोड़ा सा ग्रोथ और करेगा तो इसको मैं बड़े गमले में शिफ्ट कर दूंगा। इस प्रकार से अगर हम बीज ग्रो करते हैं तो उसमें अच्छी मात्रा में फ्लावरिंग ले सकते हैं। ये मैंने टेक्निक आपको बता रहा हूँ, ये मैंने खुद आजमाया हुआ है। देखिए मैं ये जो पौधा लगाया था ये बीज से ऐसे ही ग्रो करा और इसमें इतनी अच्छी फ्लावरिंग स्टार्ट हो गई है। तो इस प्रकार से आप अपराजिता का पौधा ग्रो कर सकते हैं। अब मैं आगे आपको इसकी बताऊंगा इसमें केयर कैसे करनी है और गमले में इसको किस प्रकार से और कैसे गमले में लगाकर इसको इस ग्रोथ ली जाए इस पौधे से, जिससे कि अच्छी फ्लावरिंग ले सकें हम आगे। तो आप नर्सरी से कोई पौधा लाते हैं अपराजिता का, तो आप देखिए इतना बड़ा पौधा होता है या इससे थोड़ा सा बड़े साइज़ का होगा, थोड़ा सा अच्छी ग्रोथ वाला। तो आप उसको किस प्रकार की मिट्टी में लगाएंगे, उसमें जो मिट्टी चाहिए होगी आपको, मिट्टी चाहिए होगी उसमें फोर्टी परसेंट तो गार्डन सॉइल चाहिए होगी। गार्डन सॉइल ऐसी चाहिए उसमें थोड़ा सा रेतीली मिट्टी हो तो बहुत बढ़िया है। रेतीली मिट्टी में क्या होता है, इसमें पानी रुकता नहीं है, जिससे कि पौधे की जड़ें जो है ख़राब नहीं होती हैं। तो रेतीली मिट्टी होनी चाहिए फोर्टी परसेंट उसमें गार्डन सॉइल, और थर्टी परसेंट उसमें आप डाल दीजिए काव डंग कंपोस्ट, गोबर की खाद डाल दीजिए थर्टी परसेंट, और थर्टी परसेंट इसमें आप राइस हस्क डाल देंगे। राइस हस्क का वीडियो अगर आपको देखना है राइस हस्क क्या होती है, तो मैंने वो वीडियो पहले बना रखे हैं, आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते हैं राइस हस्क क्या होती है। आपको अगर पॉटिंग सॉइल इसके लिए बनाने की विधि चाहिए तो मैंने ऊपर आई बटन में भी दे रखा, आप आई बटन में जाकर देख सकते हैं कि किस प्रकार की इसकी पॉटिंग सॉइल बनानी है जिसमें कि राइस हस्क मिला हो। तो आपको इतनी चीज़ें चाहिए, forty percent garden soil, thirty percent cow dung compost और थर्टी परसेंट जो है राइस हस्क। इन तीन चीज़ों को मिलाकर आप तो अगर उसमें थोड़ी सी रेता मिला दें, अगर आपकी रेतीली मिट्टी नहीं है, थोड़ा सा रेता कहीं से लाकर, जो कंस्ट्रक्शन साइड होती है वहाँ से लाकर अगर थोड़ा रेता मिला दें तो आपकी मिट्टी बहुत अच्छी बन जाएगी। उस उन तीन सब चीज़ों को मिलाकर आप उसमें ये पौधा लगाइए तो आपके जो अपराजिता का पौधा है उसकी अच्छी ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। और अगर आप जैसे नर्सरी से पौधा लाते हैं, इसको अगर गमले में लगा रहे हैं, गमले में अगर लगा दिया आपने और थोड़ी सी ग्रोथ कर लेगा तो आप इसके ऊपर से जो ये ऊपर वाला हिस्सा है, जो इसकी बेल बनती है जहाँ से, इसको अगर पिंच कर देंगे, पिंच यानी इसको अगर तोड़ देंगे तो इसकी ग्रोथ और अच्छी स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि इसमें अलग अलग जगहों से ब्रांचेज आना स्टार्ट हो जाएंगी। यहाँ से दो तीन ब्रांच स्टार्ट हो जाएंगी, उसके बाद आपका पौधा इस प्रकार से घना हो जाएगा। और अगर आपको इस पौधे की जैसे देखिए इसमें जो ये जो बेल रूपी होता है पौधा, अगर आप इसको कहीं चढ़ाना चाहते हैं ऊपर, आपके कहीं पर कोई जगह है तो ऊपर इसको चढ़ा सकते हैं, कहीं छत हत में कहीं चढ़ाना चाहते हैं तो इसको ऊपर ले जा सकते हैं। अगर आप इसको ऐसा नहीं चाहते हैं तो आप देखिए जैसे मैंने सपोर्ट के लिए इसमें ये डंडे लगा रखे हैं, इस प्रकार से आप इसमें सपोर्ट दे देंगे, जिससे कि इसकी जो ये बेल आ रही है इसको बढ़ने के लिए सपोर्ट मिल जाए। उस प्रकार से आप इसकी ग्रोथ बढ़ा सकते हैं। और अगर जैसे देखिए ये फली जो अगर ये सूख रही है, अगर आपको फूल चाहिए इसमें ज़्यादा, तो ये फली को आप अगर अभी बीज नहीं चाहिए तो इसको आप तोड़ देंगे, क्योंकि अगर इसको नहीं तोड़ेंगे तो इसकी ग्रोथ रुक जाएगी वहीं पर को और ये बीज बनाना स्टार्ट कर देगी। अगर इसको तोड़ दिया है तो इसकी ग्रोथ अच्छी होगी और इसमें और जगहों से भी फूल आने स्टार्ट हो जाएंगे।
अपराजिता के पौधे की मैंने आपको बता दी है कैसे आप रिपोर्टिंग करेंगे इसको। अगर आप नर्सरी से ला रहे हैं, इस प्रकार से आप इसकी रिपोर्टिंग करेंगे। उसके बाद इसमें आपने जैसे गोबर की खाद दी है तो गोबर की खाद तो इसकी ग्रोथ के लिए हो जाएगी। उसके बाद इसमें थोड़ा सा फ्लावरिंग अच्छी होने के लिए और जो फूल आते हैं इसमें उनका अच्छे कलर के लिए तो आपने जो चीज़ डालनी है, मैं आपको वीडियो के स्टार्टिंग में जो बता रहा था वो चीज़ मैं बताता हूँ क्या है और उसका प्रयोग कैसे किया जाता है इसमें। ये देखिए, ये है D.A.P। D.A.P मतलब होता है डाई अमोनियम फॉस्फेट। ये पौधों में जितने प्रकार के न्यूट्रिशंस होते हैं, जितने माइक्रो न्यूट्री न्यूट्रिएंट्स और जितने भी इंग्रेडिएंट चाहिए होते हैं पौधे को अपनी ग्रोथ के लिए, वो सब इसमें पाए जाते हैं। इसमें नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम तीनों मात्रा में पाए जाते हैं, सही मात्रा में। और तो ये अगर आप इसको यूज करेंगे पौधे में तो आपके पौधे में अच्छी फ्लावरिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो इस इसको किस प्रकार से यूज़ करना है, कभी भी इसको जो नर्सरी से आप पौधा लाते हैं उसको डायरेक्ट इसको यूज़ नहीं करना है। थोड़ा सा पौधा अगर ग्रोथ कर ले उसके बाद उसके बाद इसको यूज करना है। उसका यूज कैसे करना है देखिए, आपने केवल दो दाने, जैसे ये है, दो दाने इसके निकालेंगे और इसको हल्का सा गड्ढा करके उसमें ये दो दाने ऐसे डाल के इसको हल्का दबा दिया। इसको ज़्यादा यूज़ नहीं करना है क्योंकि ये केमिकल खाद होती है। आप केवल जैसे आप का पॉट है, गमला है, उस हिसाब से आप यूज करेंगे। अगर आपका छोटा गमला है, मान लिया चौदह इंच से छोटा गमला है, तो उसमें पाँच छः दाने यूज करेंगे, क्योंकि अगर चौदह इंच का है तो उसमें आठ दस दाने यूज कर सकते हैं आप। आठ दस दाने इसको अगर दस पंद्रह दिन में यूज करेंगे तो आपके पौधे में अच्छी ग्रोथ स्टार्ट हो जाएगी। तो इस प्रकार से आप चारों कोने में इसके इसकी जड़ के जो जो स्टेम होती है, जो स्टेम से थोड़ा सा दूर लेंगे, कम से कम जैसे देखिए ये गमले का कोना है, कोने में लेंगे बिल्कुल, उसमें दो दाने डाल देंगे, ये पानी से घुलते रहेगा और ये आपके पौधे को, जो आपका अपराजिता का पौधा है वो इस इस केमिकल खाद से अच्छी ग्रोथ कर लेगा। तो आप इस खाद का प्रयोग ज़्यादा ना करें, दस दिन में कर सकते हैं इस खाद का प्रयोग। और इसके संग आप अगर किचन वेस्ट कंपोस्ट भी यूज़ कर रहे हैं तो बहुत बढ़िया है, क्योंकि केमिकल खाद से आपकी मिट्टी जो है वो ख़राब हो सकती है, मिट्टी जो है पोषक तत्व जितने हैं उसके सब ख़त्म हो सकते हैं, इसलिए आप केमिकल खाद का यूज कम करिए। तो मैं आपको ये D.A.P के बारे में बता रहा था कि इसको यूज करेंगे तो इससे फ्लावरिंग अच्छी होगी। तो D.A.P का यूज इस प्रकार से कर सकते हैं इसमें। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आगे शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।